नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर कार्मिक लेसन चार्ट। आज आपको एक ऐसी चीज़ बताऊंगा और ये सीरीज़ पूरे 9 नंबर तक चलेगी मेरी और हर वीडियो में कैलकुलेशन सेम रहेंगी, ये भी आप ध्यान रखिएगा। मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे हैं और मैं सर्च कर रहा था काफ़ी दिनों से कि KARMIC LESSONS के बारे में आ, लोग बता रहे हैं या नहीं बता रहे हैं। तो मैंने काफ़ी सर्च किया तो कोई भी जो न्यूमरोलॉजी के चैनल्स चल रहे हैं ज़्यादातर उसमें इस तरह की कोई वीडियो आपको देखने को नहीं मिली, मुझे भी नहीं मिली, आपको भी नहीं मिली। तो कार्मिक चार्ट क्या होता है, कार्मिक लेसन चार्ट्स क्या होता है, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, अंत तक देखिएगा। देखिए, न्यूमरोलॉजी में हम लोग पूरे लाइफ के बारे में बात करते हैं और कई बार हम स्ट्रेंथ और वीकनेसेस के बारे में भी बात करते हैं। और जब हम बात करते हैं तो KARMIC LESSONS एक ऐसी चीज़ होती है जो आपके नाम को बहुत कुछ प्रदर्शित करती है। नाम में अगर 1 से लेके 9 अंक आपके पास हैं, आपका नाम लंबा है, 15 वर्ड्स का है, 18 वर्ड्स का है और आपके पास 1 से लेके 9 नंबर पूरे उसमें आ रहे हैं, you are the luckiest person. और आप देखेंगे कि आपका नाम जो है वो परफेक्ट है। मैं यहाँ पर लाइफ पाथ और मूलांक और उसमें अभी नहीं जाऊँगा क्योंकि मेरे पास कुछ क्वेरी ऐसी आती हैं जिसमें उनके पास अपनी करेक्ट डेट ऑफ बर्थ भी नहीं होती। तो एक तो वो लोग इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा जिनके पास अपनी correct date of birth details नहीं है या उनको पता ही नहीं है कि वो पैदा कब हुए थे। उनको कुछ लोग होते हैं जिनको कन्फ्यूज़न होता है कि 84 में हुए कि 82 में हुए, तो वो चीज़ यहाँ पर आपकी क्लेरिफाई होगी और नाम से आप अपनी वाइब्रेशंस को ग्रैब कर पाएंगे। आपको पता चलेगा एग्जैक्टली कि आपके जो नाम है उसमें कहाँ पर कौन सा नंबर और कौन सा कार्मिक लेसन आपका मिस हो रहा है। अब यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी है कि आपका जो कार्मिक लेसन है वो एक से ज़्यादा बार भी मिस हो सकता है, क्योंकि ये सीरीज़ थोड़ी लंबी होगी मेरी, इसलिए मैं पहले एक एक करके आपको बताने वाला हूँ। उसके बाद फिर मैं आपको कॉम्बिनेशन भी बताऊंगा कि 1 2 3 अगर मिस है तो क्या लाइफ पे इम्पैक्ट उसका आएगा। तो मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। चलिए आज कुछ नया सीखते हैं और ऐसा सीखते हैं जो आपके जीवन में काफ़ी हद तक बदलाव लेकर आने वाला है। देखिए, कार्मिक लेसन के बारे में मैंने बताया, जो नंबर आपके नाम में मिसिंग होता है उसको हम कैसे वाइब्रेट करें और उसके नंबर मिसिंग होने से आपकी लाइफ में क्या इम्पैक्ट आता है। तो एक चार्ट आपके सामने आ ही रहा है और मैं आपको एक नाम देता हूं। यहाँ नाम मैंने डेमो रूप में लिया है निहारिका सिंह, और आपके सामने जो ये चार्ट आ रहा है वॉबल्स का, ये पूरा अल्फ़ाबेटिकल का, इसमें 1 से लेके आपके पास 9 दिया गया है। आपको अपने नाम के अकॉर्डिंग, जैसे एन है तो एन कहाँ आ रहा है, हमारा 5 पे आ रहा है, तो यहाँ पर आपने 5 यहाँ पर लिख देना है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया लिख के अभी। ये देखिए 5 एन में है, आई कहाँ पर है हमारा, आई हमारा 9 में है, एच हमारा कहाँ पर है, एच हमारा कहाँ पर है, 8 में है, तो हमने 8 यहाँ पे लिख दिया।
वन में ए आ रहा है तो हमने लिख दिया और आर नाइन में है, तो इस तरह से आपने सारा यहाँ पर कर लेना है। अमूमन हम जब नाम में जाते हैं तो हम सबका टोटल करते हैं, यहाँ थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा। यहाँ आपने टोटल नहीं करना है और यहाँ पर आपने काउंट करना है कि वन से लेके नाइन नंबर्स में कौन सा जो नंबर है वो आपके पास मिसिंग है। तो पहले हम ये देख लेते हैं कि कौन सा आ, जो नंबर है वो कितनी बार यहाँ पर रिपीट हुआ है। तो अगर हम देखें वन टू नाइन में तो फाइव यहाँ पर टू बार है और यहाँ पर नाइन हमारा चार बार रिपीट हो रहा है, आठ जो है वो दो बार हो रहा है, वन हमारा एक तीन बार हो रहा है, जैसे एक, दो और तीन, और दो जो है वो एक बार है और सात हमारा एक बार है। तो अगर हम वन से लेकर नाइन तक की सिचुएशन को देखें तो हमारे पास वन मौजूद है, यहाँ पर टू मौजूद है, हमारे पास थ्री यहाँ पर नहीं है, हमारे पास यहाँ पर फोर यहाँ पर मिसिंग है, फाइव हमारे पास है, हमारे पास यहाँ पर सिक्स जो है वो मिसिंग है, हमारे पास सेवन है, हमारे पास एट है, हमारे पास नाइन है। तो जैसे मैंने आपसे कहा कि आज मैं सिंगल सिंगल लूँगा, अगर आपके नाम में एक सिंगल चीज़ जो है वो मिसिंग है, उस केस में आपकी लाइफ पे क्या इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ता है। साथ साथ आप लोग भी इसको चेक कीजिएगा और मुझे बताइएगा। तो आज की इस लेसन में, क्योंकि बिगिनिंग कर रहा हूँ मैं बिल्कुल एक बहुत बड़े सीरीज़ की, तो अगर आपके नाम में एक नंबर की मिसिंग है तो आपको क्या करना चाहिए अपनी लाइफ में। देखिए, अगर KARMIC LESSON NUMBER 1 आपकी लाइफ में मिसिंग है या आपके नाम में मिसिंग है तो आपको डिटर्मिनेशन सीखनी पड़ेगी, आपके अंदर स्ट्रेंथ आपको लेकर आनी होगी एंड एडवर्स सिचुएशन में, बुरी मुसीबतों में आपको फोकस रहना पड़ेगा और इनिशिएटिव लाइफ में लेना पड़ेगा। अगर आपके नाम में एक नंबर की मिसिंग होती है तो आपको इनिशिएटिव लेना पड़ेगा और आपको बिलीव रखना पड़ेगा अपने अंदर कि आप बहुत कुछ कर सकते हैं और अपने डिसीजंस आपको खुद लेने पड़ेंगे। एंड और आपको ये ध्यान रखना होगा कि आप इंडिपेंडेंटली, फ्रीडमली अपने आप को रखें। आप अगर किसी के ऊपर चल के काम करेंगे तो मुझे लगता है कि आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। आपके पास स्ट्रॉन्ग विल पावर वाले लोग होंगे आसपास, जिसकी वजह से आपको काफ़ी स्ट्रगल भी देखने को यहाँ पर मिलेगी। एंड ये आपके लिए एक लर्न चीज़ें वाले, लर्न करने वाली चीज़ें होंगी एंड आपको ये लर्न करना है कि आप क्या थिंकिंग करते हैं, आप किस तरह से आगे बढ़ते हैं। ये मैं मिसिंग के केस में बता रहा हूँ, मैं आपको रिपीट कर रहा हूँ। एंड यहीं पर वो चीज़ें आती हैं जब आप अपने नाम को आ, कहते हैं कि साहब रेक्टिफिकेशन करा कर दीजिए, हमारा अल्ट्रेशन कर दीजिए। तो एज ए न्यूमरोलॉजिस्ट हम लोग ये सब चीज़ें आपकी देखते हैं कि हमको लगता है कि हाँ एक नंबर मिसिंग है या दो नंबर मिसिंग है रिपीटिशन में या उस तरह से, तब हम इस चीज़ को देखते हैं और ये महसूस करते हैं कि हाँ नाम में हम किस तरह से नाइन नंबर्स को इंक्लूड करें। ये बात का बहुत, ये बिल्कुल हिडन ट्रुथ मैंने आपको बताया है। आप वीडियोस देख लीजिएगा यूट्यूब पे, क्योंकि मेरा जो ध्येय है वो यही है कि आप लोगों को सिखाऊं। तो आप देख लीजिएगा यूट्यूब पे, ये चीज़ें आपको कोई नहीं बता रहा होगा। तो मैं जैसे कि मैं पॉइंट पे आता हूँ दोबारा से, आपको अपने आप को प्रमोट करना सीखना होगा। अगर आप अपने आप को आगे लेकर नहीं आएंगे तो आप ज़िंदगी में काफ़ी कुछ अचीव नहीं कर पाएंगे। और आपको अपने जजमेंट और एबिलिटी में थोड़ा सा जो है सेल्फ कॉन्फिडेंस लेके आना होगा और फेथ रखना होगा अपनी जो भी आप डिसीजंस ले रहे हैं। जो आपकी टेंडेंसी है उसको थोड़ा सा चेंज करना होगा। नेगेटिव टेंडेंसी जो है वो आपको चेंज करना होगा और अपने आसपास के जो पीपल हैं उनसे थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना होगा। तो दोस्तों ये था KARMIC LESSON NUMBER 1। कल बात होगी KARMIC LESSON NUMBER 2 के बारे में। कहीं पर कोई डाउट है तो मुझे को ज़रूर बताइएगा इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सएप पर। और ये वो सीरीज अब चलेगी जिसमें मैं आपको बताता रहूँगा कि किस तरह से आपको काम करना है। तो अभी हम 1 से लेकर 9 तक देखेंगे, उसके बाद हम 1 2, 1 के साथ 3 मिसिंग है, 1 के साथ 4 मिसिंग है, उसके बारे में हम लोग चार्ट पे बात करेंगे। देखते रहिएगा, सीरीज़ बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है और आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। तो फटाफट से लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में।